मेन है प्राणाया इसको चाहिए ऐसे कर लें चाहिए ऐसे स्वास भर ले हाँ करो बेटा तुम बहुत ही जादा धुवा बढ़ जाए तब तो अपने घरों में योग करें लेकिन थोड़ा बहुत धुवा बढ़ने में कोई दिक्कत नहीं आपके लंग यदि मजबूत होते हैं और आप एक्सरसाइज करते हैं तो आपके लंग अपने आप धुवें से लड़ भी सकते हैं और जो आपके भीतर जमा हुआ दुवा है यहां तक कि बाहर वाला तो जमे गई नहीं जब छोड़ते हैं तो अंदर वाला जमा हुआ अभी बाहर निकल जाता है और जो प्रशन था कि अंदर लंग के अंदर क्लोट से हो जाते हैं लंब से हो जाते हैं जहां गाठे हो जाती हैं उसके लिए यह है कि भस्री का कपाल अभाती साथ में सुबह खाली पे एक से दो ग्राम हल्दी का पाउडर अथवा ताजी हल्दी जरूर ले लिया करें स्वामी जी क्योंकि हम पल्यूशन की तस्वीर भी दिखा रहे थे इसलिए एक जानकाली मैं आपके साथ भी साज़ा कर रही हूँ कि इस वक्त एयर क्वालिटी इंडेक्स इतना खराब है वो 500 तक पहुंच किया है और क्या बहुत लंबे वक्त तक ये जहरीला धुआ इन्हेल करते हैं तो कैंसर की भी समस्या हो सकती है ये मैं पहले ही बता चुका हूँ कि इस से हाट की प्रब्लम, स्कीन की प्रब्लम, लंग की प्रब्लम, डायश्परई टी बी वालों के लिए तो ये जहर का काम करता है पॉलिशन जो आप पॉलिशन इडेक्स की बात कर रहे है तो cancer वालों को भी, मैं तो कहतो एक एक घंटा उनको या अनुलोम बिलोम करना चाहिए जब ज़्यादा pollution बढ़ जाता है तो बाहर ना करे तब फिर वो अपने घरों में ही यही हम जानना भी चाह रहे थे कि बाहर अगर आबो हवा ऐसी हो चुकी है एक्वालिटी इंडेक्स जो कि 300 से शुरुबात हुई थी, 500 को पार कर चुका है तो क्या बाहर बैठके ही योगा किया जा सकता है यह इंडोर भी ठीक रहेगा इसरे मैंने बोला खिड़किया खोल दें, परदे लगा दें तो जो अंदर हवा आएगी उसमें जो धूल होती है, धुवा होता है, कारबन होता है वो परदों के साथ जम जाता है और घर के अंदर गाय के घी का दीपक जला लिया करें हम गाय का घी पुरे देश को उपलवत कराते ही हैं गाय के घी का दीपक जला लिया करें वो जहाए उसके अंदर ओशधिये गोणा आ जाते हैं और वो जो बाहर का धुआ है उसके मुकाबले ये जो ओशधिये धूम ये उसमें ओशधिये का काम करता है तो ये घर के अंदर परदे लगा करके खड़कियां खोल करके तब करें आस्थमा वाले टीबी वाले और कैंसर वाले रोगी और उज्जाई भी जरूर करें उज्जाई भी करुबिटा ये ये का फैस्तमा के लिए जिनको भी सांस लेने की तखलिफ हैं उनको फेफड़ों के लिए और उनके गले के लिए जवर्दस काम करता है और रोक करके रखें आधा से एक मिनट तर इससे लंकी पाउर बढ़ती है फिर दाएं को बंद करके बाएं से छोड़ें ये ग्यारा से इकीस बार करें इसे कि पूरा भरा रोक करकी रखा और आधा से एक मिनट रोकने के बाद दाएं को बंद करके कौमी जी पॉल्यूशन की वज़े से जिनका गड़ा खराब हो रहा है ये उसमें भी फायदा होगा और जिनकी आँखों में जलन हो रही है उनके लिए क्या फला है जब अर्दस्त उसमें आखों में जलन होती है उसके लिए तो हमने तृफला से त्रिफला पानी से आईवास करने के लिए भी बोला हुआ है दृष्टी याज्शों में आईड्रोप भी डालने के लिए भर में भी एक चमच सफीद प्याज करस, एक चमच अद्रकस, एक चमच निबू करस और तीन चमच शहद उसमें मिला दें और ये एक एक बुन आँख में डालें सुबह सुर्य का त्राटेक भी करें और जलनेती करें तो जब अर्दस सब फायदा होता है आँखों की कोई प्रोब्लम रहेगी ही नहीं हाँ पानी जरूर तीन लिटर जरूर पी जिनको काफ अस्तमा कोल्ड अर्थाइटी से ओबी सीटी है कॉंस्टिपीशन है उनको गरम पानी ही पीना चाहिए तो यह आँखों के लिए मैंने बता दिया है एक बात और बता देता हूं जिनका भी पेट खराब रहता है उनको प्रोब्लम बढ़ती है इसलिए पेट ठी करना भी जरूरी है उसके लिए रात को त्रिफला चौन ले ले और सर्दियों के अंदर लोकी का जूस नपिये लोकी का जूस हम हर बार बताते हैं लेकिन आज मैं बता रहा हूं लोकी का जूस ना पिया आस्तमा वाले वह लोकी क कका सूप पां ने बताया है यह लोकी कल्प जो है असत्रेटीस वाले यूरिक अशटीट वी कमोजाएगा लेकिन सूप बना के पीना सर्दियों में इसका जूस पीने से किसी को ठंड़क होती है तो उससे कब बढ़ जाता है और दर्द बढ़ जाता है तो यह थोड़ी साफधानी भी रखें यह योग अभ्यास इसी तरह से जारी कियो है और इस बीच बहुत जरूरी है कि अगर सही धंग से योग का अभ्यास किया जाए तो चाहे मौसम में बदलाव हो या बाहर के बातावरण की वज़र से अगर आपको दिक्कत हो तो योग अभ्यास के जरिए यह इलाज संभ़ है ऐसे तीन से पात बार ब्रामरी और तीन से पात बार उदगीट ओओ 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 तो यह ब्रामरी उदगीट भी सुर्वी जी बहुत ज़्यादा लाग करते हैं स्ट्रेस को भी मेंटेन करते हैं यह इंजाइटी डिप्रेशन के लिए भी है यह हाइपरेटेंशन के लिए भी है यह इंजाइटी को भी बढ़ाते हैं और प्रॉड़क्टिन कार्टिसॉल एस्टियस अड्रेनल स्ट्रेस हर्मोंस में से कम हो जाते हैं बेटा इंडॉर्फिन इनकैफिलिन अच्छा हर्मोंस से बढ़ जाते हैं इसलिए ब्रामरी उद्गीत भी जरूर किया करें और एक बार सभी हास्यासन भी कर लिया करें एक बार सो हाथ उटाकर क्या हसो अपर से एसे हमारे आपर देखो यह बुजूर्ग से हैं कितने उमारो होगी दादा जी 59 अब इनका दम उखड़े जा रहा था दम में दम आ गया है और आपकी कित्री उमर है 55 ये 55 पच्पन पच्पन साल में अब इनका जो सास उखड रहा था दम उखड रहा था और ये तो 58 है इसने तो अपना सुराइसिस भी ठीक किया हाथ पैर फट जाते थे पूरा वो भी ठीक कर लिया और अस्थमा था वो ठीक करके बैठी है ये पहले तो नीचे भी नीचे भी बैठ पाती थी अब तो नीचे भी बैठ लेती है